सर, ऐसा कहा जाता है कि माइग्रेशन जो है ये बिहार से या भोजपुरी के लोग हुए हैं सर, लेकिन जो रिसर्च कुछ आए हैं सर आपका, उसमें पता चला है कि झारखंड से सबसे ज़्यादा पहले माइग्रेशन हुआ है सर।
जोहार सबको। एक तो वो जो खास करके कैरेबियन द्वीप, मॉरिशस, सूरीनाम, फिजी ऐसे देशों के बारे में जो अवधारणा है कि भोजपुरी भाषियों ने जाके ही वहाँ एक तरह से जंगलों को काट के और दलदल को सुखा कर और वहाँ की संस्कृति की शुरुआत की। लेकिन 1833 में जब दास प्रथा का अंत हो गया और जब एग्रीमेंट के आधार पे मजदूरों को ले जाया जाने लगा, तो उस समय एक वर्ण व्यवस्था वादी समाज में एक एक किंवदंती थी कि समुद्र पार करने पे जाति वो चली जाती है, फिर समाज आपको स्वीकार नहीं करता है लौट के। तो जो शुरुआत के दिनों में अठारह वगैरह से जो श्रमिक गए अनुबंध के आधार पे, तो मुख्य रूप से आदिवासी क्षेत्रों के और जो उस समय के लिटरेचर में आ रहा है जिसको धांगड़ कह रहे हैं या हील कुल, कुली बोल रहे हैं, तो वो उस पर एक अश्विनी पंकज जी का उपन्यास आया था और कई चीज़ें पहले भी कुछ काम हुए थे उस पर, लेकिन टीआरआई को लगा हमारे संस्थान को कि इस पे झारखंड के परिप्रेक्ष्य में एक संपूर्ण काम होना चाहिए कि प्रमाण के साथ, उद्धरण के साथ और रिकॉर्ड्स के साथ कि आखिर अठारह से कितने लोग गए, क्या हुआ उनका, कितने लौट के आए, नहीं लौट के आ सके, क्या प्रभाव पड़ा हमारे आदिवासी डेमोग्राफी पे उसके कारण से। तो वो काम हम लोगों ने शोध परियोजना एक पूर्ण करवाई है अभी।
लगभग कितने लोग अब तक माइग्रेशन, कुछ ऐसा सर आपके पास रिसर्च में कुछ पता चला है सर कुछ?
उस अभी शोध वो परियोजना पूर्ण होके आई है, तो उसमें अब आंकड़े सीधे सीधे हमको याद नहीं है, लेकिन अठारह से उसके बाद तक को अगर देखें तो आदिवासी इलाकों से श्रम के लिए जाने वालों की संख्या बहुत बड़ी है। और ब्रिटिश पीरियड में तो चाय बागान में भी, खास करके पूरे चाय बागान में, चूँकि वहाँ चाइना से लाए गए लेबर कामयाब नहीं हुए, वहाँ के असम या नॉर्थ ईस्ट के लोग उसमें कामयाब नहीं हुए, तो अंततः हमारे यहाँ के ही लोगों को, तो वो डेढ़ दो सौ साल का इतिहास है, चाय बागानों में हमारे लोग गए और वहाँ आज भी वहीं हैं वो, और वो टी ट्राइब कहलाते हैं, लेकिन अनुसूचित जनजाति का दर्जा उनको नहीं है। वो बंगाल के बहुत सारे हिस्सों में गए और उन्नीस सौ इकहत्तर में बांग्लादेश अलग होने के बावजूद भी, जैसे चटगांव से, चटगांव की पहाड़ियों से जब वहाँ के आदिवासियों को भगाया गया चकमा, तो वहाँ से संथाल भी वहाँ से विस्थापित किए गए जबरन। तो चकमा तो अरुणाचल वगैरह में जाके बस गए, लेकिन संताल कहाँ गए ये अभी तक ज्ञात नहीं है। उसी ढंग से पूर्णिया जब एकदम दलदली क्षेत्र था, जब वो कोसी नदी जो है ब्रह्मपुत्र में गिर रही थी और अपना वो रास्ता बदलते बदलते गंगा की ओर आई तो दलदली जंगल क्षेत्र को सुखा के खेती योग्य बनाने में संतालों ने ही बड़ी भूमिका निभाई, लेकिन आज तक उनको बटाईदारी का हक नहीं मिला। टुडा टुड्डू, दुल्ला टुड्डू एक शिक्षक थे, उनके नेतृत्व में उन्नीस सौ बत्तीस तैंतीस में बहुत मूवमेंट भी चला, लेकिन कोई उसका समाधान नहीं हुआ। तो बंगाल में भी जीतू संताल का आंदोलन, तो वो मतलब देश के किन किन हिस्सों में अभी तो अभी हम लोगों ने एक कैरिबियन द्वीप पे फोकस किया, लेकिन अगर और देश नेपाल में या अफ्रीका में तो बहुत बड़े आंकड़े आपको समझ में आएँगे कि ब्रिटिश पीरियड में ही जबरन या एग्रीमेंट के आधार पे हमारे लोगों को ले जाया गया, चूँकि ये मेहनती लोग थे और शांत प्रकृति के लोग थे, ईमानदार थे, तो वो सब सबसे बड़ी पसंद थे वो उन लोगों की जो जिनको चाहिए था।
इस रिसर्च का फ़ायदा क्या मिलेगा सर झारखंड को?
एक तो एक जो किंवदंती के तौर पे या कहानी के तौर पे, आख्यान के तौर पे लोगों को विश्वास नहीं था या चीज़ें उस ढंग से नहीं आ रही थी। हालाँकि अश्विनी पंकज जी का उपन्यास बहुत ही उस पर अच्छा है, लेकिन अब तो पूरे आंकड़े हैं, अब तो पूरा दस्तावेज है। हमने दिया था श्री प्रभाकर तिर्की जी के संस्थान को उस काम को। कई लोगों ने जब हमने विज्ञापित किया था तो कई संस्थाओं ने भरा था उसको, लेकिन चूँकि उनकी अभिरुचि थी, कुछ काम उन्होंने पहले से किया था, सबसे अच्छा प्रेजेंटेशन उनका था, तो वो तो गए वहाँ, वहाँ से वो झोला भर भर के सामग्री उठा के लाए हैं। और रिकॉर्ड्स तो जैसे चूँकि यहाँ से ले जाके कलकत्ता पोर्ट पे कैंप करता था लोग, वहाँ वो <laughs> उनका पूरा मेडिकल जाँच होती थी, रजिस्टर पे चढ़ाया जाता, पूरा अनुबंध होता था, निबंध निबंधन होता था और रजिस्टर पे चढ़ता था लोग, और तीन साल के लिए जाते थे। तीन साल में बहुलांश लौट के भी आता था, तो लौट के आता था वो भी रजिस्टर पर चढ़ता था। तो रिकॉर्ड्स तो उसके हैं। तो ये रिकॉर्ड्स उठा के हमारे शोध वाली जो एजेंसी है प्रभाकर तिर्की जी और उनके कलीग जो हैं वो लाए हैं और उस सारे एनेक्सर के तौर पर उस किताब में शामिल होंगे। तब अब उसको कहानी के तौर पे नहीं है, अब वो एक फैक्ट्स के तौर पे, एक यथार्थ के तौर पे और आंकड़ों के साथ, प्रमाण के साथ आएगा कि ब्रिटिश पीरियड से कितने लोग हमारे बाहर की ओर गए। ये एक, एक बड़ा बड़ा काम है, ये एक बहुत महत्वपूर्ण काम है।
Thank you sir.